लोकसबा चुनाव सिर्पर है और कॉंग्रेस संगठन में अभी भी कई पद खाली पड़े हैं जिलों से लेकर कई बूत कारकारणी का गठन अभी तक नहीं हुआ है वही तीन साल से भंग पड़े प्रकोष्ट और विभाग की गठित नहीं हुए है प्रदेश महिला कॉंग्रेस की स्टेट और जिला कारकारणी भी भंग पड़ी है देखे हमारी स्पेशल रिपोर्ट देश में जल्दी लोकसबा चुनाव होने जा रहे हैं लेकिन कॉंग्रेस संगठन अब भी पूरी तरसे खड़ा नजर नहीं आ रहा कॉंग्रेस की जिला, ब्लॉक और बूत कारकारणी अब भी अधूरी है महिला कॉंग्रेस कारकारणी भी पिछले दो महिने से भंग पड़ी है और तीन साल से भंग प्रकोष्ट और विभागों का कोई अता पता नहीं है आपको बताते हैं कौन कौन सी कारेकारणियों का गठन होना 6 है 41 में से अभी 35 जिलों में कारेकारणी बनी 66 जिलों में कारेकारणी का गठन होना बाकी 400 ब्लॉक कॉंग्रेस कमिटी में से 375 ब्लॉक कारेकारणी का गठन हुआ 25 ब्लॉक कारेकार्णी का गठन होना अभी बाकी 2200 में से 2100 कमेटियां बनी 100 बूत कमेटियों का गठन शेश राजस्तान महिला कॉंग्रेस कारेकार्णी भंग जिला द्यक्ष भी हटाए गए कॉंग्रेस में 3 साल से भंग पड़े हैं प्रकोस्ट और विभाग भी महिला कॉंग्रेस को छोड़ कर बाकी संगठन के पद विधान सबा चुनाव से पहले से ही खाली हैं उनके गठन के बिना ही चुनाव भी हो गए खाली पदों के चलते कमजोर बूत मैनेजमेंट और पार्टी के पक्ष में माहोल नहीं बनाने से खामियाजा भुगत ना पड़ा अगर चुनाव से पहले कारेकरताओं को एजजस करते हुए कारेकार्णी में लिया जाता तो यकीनन सियासी फाइदा मिलता इस संबन में प्रदेश कॉंग्रेस की तरफ से कई बार रिमाइंडर दिया जा चुका लेकिन अभी तक खाली पद नहीं भरे गए अब लोकसवा चुनाव से पहले पार्टी ने जल्द खाली पदों को भरने का दावा किया है लेकिन संगठन में लंबे समय से खाली पद पार्टी की चुनावी रणनीती पर कहते हैं कि संगठन में एकता होती है अगर संगठन मजबूत होता है तो किसी भी छेतर में जंग को आसानी से जीता जा सकता है बात कॉंगरेस पार्टी की करें तो लोकसवा चुनाव सीर पर है लेकिन अभी भी संगठन में उपर से लेकर नीचे तक लंबे समय से कई पद खाली पड़े हैं जो बैशक कॉंग्रेस पार्टी की चुनाव से पहले रनीती और इच्छा सक्ती पर स्वालिया निसान खड़े करती है कैमरा परसन संजे के साथ मैं दिनिया इशिडांगी फर्स्ट इंडिया न्यूज जैपुर पर भी चुड़ सकते हैं ट्विटर और पेस्बुक पर कीजिए हमें फॉलो यूट्यूब पर भी अपने पसंदीदा कारेकर्मों का मजा हमारी वेबसाइट पर करिए विजिट और जानिए वो तमाम खबरे जो आपको रखती हैं सबसे पहले सबसे आगे फर्स्ट इंडिया दिजिटल प्लाटफॉर्म पर भी फर्स्ट